नमस्कार साथियों, दोस्तों हम लोग पहले पार्ट में ये पढ़ चुके हैं कि गंगा नदी किन दो नदियों को मिलने से बनती है दोस्तों। आई दोस्तों ये सेकंड पार्ट है, ध्यान से देखिएगा क्या है। दोस्तों हम लोग देख सकते हैं अलकनंदा और भागीरथी जब दो प्रयाग पे जब मिलती हैं तो गंगा नदी का निर्माण होता है दोस्तों। इसके आगे हम लोग पढ़ते हैं क्या है, देखिएगा दोस्तों साथियों। तो दोस्तों जब गंगा नदी देवप्रयाग पे जब बन कर निकलती हैं देवप्रयाग से, तो ये गंगा नदी अपना अपना धीरे धीरे इंजॉय लेते हुए, आनंद लेते हुए हरिद्वार पहुँच जाती हैं। दोस्तों हरिद्वार में आप गए होंगे, दर्शन किए होंगे। हरिद्वार में एक खास बात है, जो गंगा नदी जब हरिद्वार में आती है, प्रवेश करती है, तो यहाँ पे जो नदी है, गंगा नदी की जो बहाव है बहुत तेज होता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जब पहाड़ से जब जब ये आपको पहाड़ दिख रहा होगा दोस्तों, ये पहाड़ जब ये पहाड़ से नदियाँ तेजी से गिरती हैं तो जब ऊपर से आ रही है तो इसका बहाव तेज होता है, क्योंकि दोस्तों ऊपर से पानी गिर रहा है। जब पानी कोई चीज ऊपर से गिरता है तो उसका बहाव तेज होता है। तो इसी तरह दोस्तों जब गंगा नदी तेजी से पहाड़ों से होते हुए हरिद्वार में प्रवेश करती है तो यहाँ पे नदी का बहाव बहुत तेज होता है। तो गंगा नदी क्या होता है कि हरिद्वार में आपका प्रवेश करती है। हरिद्वार में प्रवेश, प्रवेश करने के बाद गंगा सोचती है अब चलो चलते हैं यूपी की तरफ। तो यूपी में गंगा नदी क्या करती है, प्रवेश करती है। जैसे ही यूपी में प्रवेश करती है भाई साहब, यहाँ पे एक नदी खड़ा है। कौन खड़ा है? राम गंगा नदी। दोस्तों ये राम गंगा नदी इंतजार कर रहा है कि कब मेरी गंगा नदी आएगी। तो जैसे ही ये गंगा नदी हरिद्वार से निकलती है और जैसे कन्नौज पहुंचती है और खट से आपको क्या करता है, राम गंगा नदी आकर उसको पकड़ लेता है। तो इसी जगह तो आप ऐसे करके याद कर सकते हैं कि राम गंगा नदी गंगा नदी में कहाँ पे जाके मिलती है, तो आप कहेंगे भाई साहब कन्नौज में क्या है, राम गंगा नदी गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, यहीं से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं। फिर क्या होता है, फिर गंगा नदी फिर एंजॉय लेते हुए अपना आगे की ओर बढ़ती है, एंजॉय करती है, गाना गाते हुए आगे की ओर बढ़ जाती है। फिर जैसे ही गंगा नदी ला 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 ऐसे गाना गाते हुए जाती है तो खट से यहाँ पे कौन खड़ा रहता है, यमुना। यमुना नदी दोस्तों यहाँ पर आके प्रयागराज में आके मिल जाती है। यमुना नदी निकलती कहाँ से, देख लीजिएगा दोस्तों, यमुनोत्री हिमानी से यमुना नदी निकलती है दोस्तों। यमुना नदी को दोस्तों एक नाम से और जाना जाता है भाई साहब, जैसे आपका घर का नाम होगा ना पिंटू सिंटू मिंटू, इसी तरह यमुना नदी का भाई साहब एक नाम और है, जान लीजिए, पेपर पूछा है, कालिंदी नदी दोस्तों यमुना नदी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों यमुना नदी की भी सहायक नदी है, क्या है, चंबल जो कि मध्य प्रदेश से निकलती हैं, बेतवा जो कि मध्य प्रदेश से निकलती हैं, केन जो कि मध्य प्रदेश से ही निकलती हैं। तीनों के तीनों दोस्तों कहां से निकलते हैं, मध्य प्रदेश से निकलते हैं और आगे कहां मिलती हैं, यमुना नदी में आके धीरे से मिल जाती हैं। और फिर इसी के साथ ये तीनों नदियां जब इसमें मिल जाती हैं, ये तीनों नदियां आगे की ओर बढ़ जाती है और प्रयागराज में जाकर, प्रयागराज में जाकर दोस्तों गंगा नदी में धीरे से अपना बैठ जाती है। जैसा पार्टी में कहीं जाते हैं ना, यदि आपसे कोई बोलता नहीं ना है तो आप जाते धीरे से जाकर आप कुर्सी पे बैठ जाते हैं। तो ऐसे यमुना नदी यमुना नदी क्या करती है, प्रयागराज में जाती, गंगा नदी में धीरे से जाकर मिल जाती। दोस्तों ऐसे आप याद कर लीजिएगा, यदि यमुना नदी की सहायक नदी चंबल बेतवा केन है तो ये गंगा नदी की भी दोस्तों सहायक नदी होगी, क्योंकि क्योंकि दोस्तों ये नदियां जो नदी का पानी है ये सब मिलकर गंगा में ही जाके मिल रहा है। तो हम कह सकते हैं चंबल बेतवा केन ये भी हमारा क्या है, गंगा नदी की सहायक नदी है दोस्तों, ऐसे आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना रखते हैं, नमस्कार।